Hello students, welcome to NG classes. आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा दसवीं की बुक हिंदी कृतिका में अध्याय दो, जॉर्ज पंचम की नाक, जिसके लेखक हैं कमलेश्वर जी। तो इस अध्याय का आज हम लोग प्रश्न उत्तर करेंगे। तो प्रश्न नंबर एक है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ के माध्यम से लेखक ने समाज पर क्या व्यंग्य किया है? तो उत्तर है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ के माध्यम से लेखक ने उस भारतीय शासकों पर व्यंग्य किया है जो स्वाभिमान से रहित हैं। लेखक ने स्वतंत्र भारत के उन शासकों का उपहास बनाया है जो अपने आत्मसम्मान को भुलाकर उस अंग्रेज शासक की नाक अर्थात सम्मान को बचाने में लगे हुए हैं। मतलब इस चैप्टर में जो जॉर्ज पंचम की नाक है, ये व्यंग रचना है। ये क्या है? व्यंग रचना है। लेखक ने कि इसमें किसी का नाक वोक नहीं कटा है, बस लेखक ने जो भारत का शासन व्यवस्था है, मतलब जैसे किसी गरीब का फाइल है तो वो जल्दी मतलब उसको सुनवाई नहीं होती है जितना अमीर की सुनवाई होती है। इसी पे लेखक ने एक व्यंग किया है, जॉर्ज पंचम की नाक चैप्टर को लेकर एक व्यंग किया है। मतलब इस चैप्टर में किसी का नाक नहीं कटा है, सिर्फ जो भारत का शासन व्यवस्था है लेखक उस पर क्या किया है, व्यंग किया है। तो वही कह रहा है सम नाक अर्थात सम्मान को बचाने में लगे हुए, जिन्होंने वर्षों भारत को अपना गुलाम बनाकर रखा, उन्हें भारत के महापुरुषों शहीदों के संघर्षों की कोई परवाह नहीं है। इसके अतिरिक्त पाठ में सरकारी कार्य प्रणाली पर भी व्यंग किया गया है। अब अफसर अपनी अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालने में लगे हुए हैं। अंत में आम कर्मचारी पर ही गाज गिरती है, पर वह भी अपना पल्ला झाड़ लेता है। मतलब आजकल सरकारी तंत्र में क्या है, कोई सब लोग अपनी ड्यूटी देते हैं, कोई भी जिम्मेदारी से अपना काम नहीं करता है। यदि जिम्मेदारी से सब लोग काम करने लगे तो सारा काम आसानी से हो जाएगा, लेकिन कोई अपनी जिम्मेदारी को वहन नहीं करता अच्छे से और सब लोग दूसरे पे पल्ला मतलब दूसरे को देकर अपनी मतलब अपनी जिम्मेदारी से क्या करते हैं, हाथ बटाना छोड़ देते हैं। तो इसी के ऊपर लेखक ने क्या किया है, व्यंग किया है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, रानी रानी एलिजाबेथ की, रानी एलिजाबेथ के दर्जी की परेशानी का क्या कारण था? उसकी परेशानी को आप किस तरह तर्कसंगत ठहराएँगे? तो उत्तर है, रानी एलिजाबेथ के दर्जी की परेशानी का कारण यह था कि वह इस बात से चिंतित था कि रानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर क्या, कब क्या पहनेंगे, क्योंकि राजेश जब वो रानी एलिजाबेथ भारत आ रही थी तो उनका दौरा कहाँ था? हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल, और वह परेशान था कि कब क्या वह पहनेंगी। इसी को लेकर उनका दर्जी क्या था? परेशान था। दर्जी को रानी की पोशाक का निर्णय स्वयं ही लेना था, क्योंकि उसे इस बारे में कोई दिशा निर्देश नहीं दिए गए थे। उसकी परेशानी तर्कसंगत थी, क्योंकि उसकी जीविका का एकमात्र साधन वही था। इसके अतिरिक्त वह चाहता था कि रानी का काम करने पर उसे ख्याति प्राप्त हो। प्रश्न नंबर आपका अगला है, हमारे देश में सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक के प्रसंग में जो चिंता और प्रतिक्रियाएँ प्रतिक्रियाएँ हुई वह उसकी किस मानसिकता का प्रतीक है? जॉर्ज पंचम नाक के प्रसंग में जो चिंता है, मतलब जो सरकारी तंत्र के अधिकारी क्या हैं, सब परेशान हैं कि नाक कैसे लगाया जाए, महारानी आएँगी तो गुस्सा होंगी, परेशान होंगी, मतलब इस मानसिकता का क्या प्रतीक है, इसी के बारे में आपको बताना है। तो उत्तर है, सरकारी तंत्र में मतलब सरकारी जो विभाग है, विभाग में जॉर्ज पंचम की नाक को लेकर जो चिंता और प्रतिक्रियाएँ हुई वह उनकी गुलामी की मानसिकता को दर्शाती है। कि मतलब वास्त जो सरकारी विभाग है क्या है, गुलाम है, क्या है, गुलाम है, इसी की मानसिकता को दर्शाती है। स्वतंत्रता के वर्षों मतलब स्वतंत्रता के वर्षों बाद भी हम मानसिक रूप से स्वतंत्र नहीं हुए हैं। भारत को परतंत्र बनाने वालों की नाक हमारे लिए हमारे देशभक्तों से बढ़कर है और उसे बचाने के लिए हम अपने सम्मान की भी परवाह नहीं है, सम्मान की भी परवाह नहीं है। क्योंकि सरकारी विभाग ने जब वो क्या करते हैं, मूर्तिकार ने जब ये कहा कि हम जाएँगे नाक खोजेंगे, तो उन्होंने नाक मतलब कहा कि हम नाक जा रहे हैं, अपने जितने मूर्ति बनाए हैं उनकी मूर्ति पर से नाक लाएँगे, काट के कहीं से लाएँगे। तो फिर भी सब लोगों ने मतलब सरकारी मतलब भारत के जो शासन व्यवस्था है सरकारी, सब लोगों ने उसे आज्ञा दे दिया कि ठीक है जाओ लाओ। और वह मतलब बड़े बड़े महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, अनेक मतलब अनेक क्रांतिकारी वीरों और शहीदों की मूर्तियों के पास गया, लेकिन सबकी नाक जॉर्ज पंचम की नाक से क्या निकला? बड़ा निकला। तो इस मानसिकता को दर्शाता है कि हमारे देश के जो सरकारी तंत्र हैं कितने गुलामी में आज भी दबे हैं। आज़ाद होने के बाद भी आज वो क्या है? दबे हैं। इसी के बारे में बता रहा है। और उसे बचाने के लिए हम अपने सम्मान की भी परवाह नहीं है। केवल दिखावे के लिए या दूसरों को खुश करने के लिए अपनी, अपनों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करना उचित नहीं है। इस पूरी प्रक्रिया में देशवासियों के आत्मसम्मान को ठेस पहुँची है। अगला क्वेश्चन है, आज आज की पत्रकारिता में चर्चित चर्चित हस्तियों के पहनावे और खान पान संबंधी आदतों आदि के वर्णन का दौर चल रहा है। इस प्रकार की पत्रकारिता के बारे में आपके क्या विचार हैं? क्योंकि जो पेज थ्री पत्रकारिता होती है तो बड़े बड़े महफिल, पार्टियों, अमीर लोगों की पार्टियों को पेज थ्री में ही क्या किया जाता है, दर्शाया जाता है। उसे हम क्या कहते हैं, पेज थ्री। तो ये कह रहा है इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? तो उत्तर है, इस प्रकार की पत्रकारिता मनोरंजन पत्रकारिता के अंतर्गत आती है। ऐसी पत्रकारिता ज्ञानवर्धक नहीं होती है और इस प्रकार की खबरें प्रशंसनीय नहीं है। कई बार ऐसे चरित्र को महत्व दे दिया जाता है जो चर्चा में बने रहने के कारण असहज कार्य करते हैं, जो सर्वथा अनुचित है। यह प्रवृत्ति उचित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मूर्तिकार ने नाक लगाने के लिए क्या क्या प्रयास किए? तो उत्तर, मूर्तिकार ने नाक लगाने के निम्नलिखित प्रयास किए। पहला, मूर्तिकार ने अपनी सरकारी फाइलों की छानबीन करवाई, जिससे यह पता लगे कि मूर्ति के लिए पत्थर कहाँ से लाया गया। मतलब क्योंकि मूर्ति सरकारी सरकारी विभाग से मूर्ति लगी थी, तो इसलिए मूर्तिकार ने क्या करा, पूरी मूर्ति की फाइलों की छानबीन करा कि पता चले कि पत्थर कहाँ से आया था, जॉर्ज पंचम की नाक जो मतलब जो मूर्ति बना था। सेकंड है, पत्थर की तलाश में वह हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर गया। कौन? मूर्तिकार। नंबर तीन, देश के सभी नेताओं की मूर्तियों की नाक का नाप लेने हेतु देश के कोने कोने में गया। जितने भी देश के अच्छे नेता क्रांतिकारी थे क्रांतिकारी थे, सबका नाप लेने के लिए वह देश के कोने कोने में गया। चौथा, बिहार सिक्रेट के सामने सिक्रिएट के सामने शहीद हुए बच्चों की मूर्तियों की नाक का नाप लेने गया, लेकिन वहाँ उन लोगों की भी, इन बच्चों की नाक भी जॉर्ज पंचम की नाक से क्या निकला, बड़ा निकला। पांचवा, अंत में जिंदा नाक लगाने का सुझाव। और मूर्तिकार ने जब कहीं नहीं मिला तो उन्होंने क्या कहा कि अब जिंदा नाक लगाया जाए। अगला प्रश्न, नाक हमेशा से ही मान सम्मान और प्रतिष्ठा का द्योतक है।
शोधक है। यह बात नाक हमेशा से ही मान सम्मान और प्रतिष्ठा का शोधक है। यह बात यह बात पूरी व्यंग रचना में किस तरह उभर कर आई है? तो उत्तर है, नाक हमेशा ही मान सम्मान और प्रतिष्ठा का शोधक है। इस व्यंग रचना के, इस व्यंग रचना में नाक को सम्मान का प्रतीक माना गया है। नाक को किसका माना गया? सम्मान का प्रतीक माना गया है। एलिजाबेथ के एलिजाबेथ के भारत आगमन पर भारत के संपूर्ण सरकारी विभाग में हड़कंप मच जाता है। इस पाठ के माध्यम से देश की गुलामी की मानसिकता पर भी कड़ा प्रहार किया गया है कि हमारे देश के लोग आज भी क्या हैं, गुलाम हैं। जिन अंग्रेजों ने देश पर कई वर्षों तक शासन किया और जनता को गुलाम बना दिया, उन्हीं के वंशजों के स्वागत सत्कार के लिए आज हम अपना सम्मान भुला बैठे हैं। आज भी हमारे देश में आते हैं तो लोग हम उन्हें क्या करते हैं, अच्छा स्वागत और सम्मान देते हैं। मतलब हम अपना सम्मान भुला बैठते हैं कि हमारा क्या सम्मान है। जॉर्ज पंचम की लाट पर नाक लगाने के लिए हमें अपने क्रांतिकारियों और स्वाधीनता सेनानियों का त्याग और बलिदान भी भूल गए। प्रश्न नंबर अगला है, प्रश्न नंबर जॉर्ज पंचम की लाट पर, जॉर्ज पंचम की लाट पर किसी भी भारतीय नेता, यहाँ तक कि भारतीय बच्चे की नाक फिट न होने की बात से लेखक किस ओर संकेत करना चाहता है? तो उत्तर है, मतलब इस इस कथन के माध्यम से लेखक यह कहना चाहता है कि स्वतंत्र भारत में काजी भी सुख सुविधा का अभाव नहीं है, कमी थी और बस आत्मसम्मान की। यदि कमी थी किसका, तो आत्मसम्मान की। देश का आज भी गुलामी की मानसिकता से स्वतंत्र नहीं हुआ। देश हमारा जो देश है उस जो गुलामी की मानसिकता से आज भी स्वतंत्र नहीं हुआ। जैसी मानसिकता हमारे देश की है, हम आज भी वैसे ही गुलाम हैं। मानसिकता को देखा जाए तो हम क्या हैं, गुलाम हैं। जिन्होंने हमें गुलाम बनाकर रखा उनका विरोध भी नहीं कर पाते। इसलिए नई दिल्ली में सब कुछ था, बस नाक नहीं थी। दिल्ली में सब कुछ था लेकिन क्या था, नाक नहीं था। क्योंकि जब सम्मान नहीं है देश का तो उसी को ले, लेखक यहाँ कह रहा है कि सब कुछ था लेकिन नाक नहीं था। अगला क्वेश्चन, रानी के आने से पहले नाक को लगवाने के लिए क्या-क्या प्रबंध किए गए? मतलब जब रानी आ रही थी इंग्लैंड से यहाँ, तो उस समय नाक के लिए क्या-क्या प्रबंध किया कि नाक लग जाए। तो प्रश्न उत्तर है आपका, रानी के आने से पहले नाक को लगाने के लिए निम्नलिखित प्रबंध किए गए। क्या? पहला, देश के सभी खैर ख्वाहों की एक मीटिंग बुला गई, मतलब जितने भी चाहने वाले थे सबकी, देश के सभी चाहने वालों की एक मीटिंग बुला गई और उनके सामने यह मसला पेश किया गया किस किस प्रकार के मसले को हल किया जाए, किस प्रकार जो नाक है नाक के मसले को हल किया जाए। सेकंड, उच्च स्तर पर यह निर्णय लिया गया कि चाहे कुछ भी हो जाए नाक तो लगनी है, कुछ भी हो जाए लेकिन जॉर्ज पंचम की नाक लगनी चाहिए, नहीं तो एलिजाबेथ क्या हो जाएंगी, नाराज हो जाएंगी। थर्ड, अंत में एक मूर्तिकार को दिल्ली बुलाकर उसे नाक लगाने का कार्य सौंपा गया और अंत में एक मूर्तिकार को बुलाया गया और उसे नाक लगाने का कार्य सौंपा गया। प्रश्न अगला है, क्लर्क की छानबीन का क्या परिणाम हुआ? तो उत्तर, क्लर्क को आदेश मिलने पर उसने पुरातत्व विभाग की सभी फाइलों को छान मारा, क्योंकि जो ये मतलब जो स्टैचू स्टैचू होता है किसके अंतर्गत आता है, पुरातत्व विभाग, तो इसकी जितनी फाइलें थी सबको छान मारा गया। फाइलों के पेट चीरे गए, जो फाइल थे मतलब फाइल खोजे गए अर्थात पेट चीरे गए, परंतु कुछ भी मिला नहीं। कमेटी ने रिपोर्ट लगाकर स्मिथ को सौंप दी और बयान दिया कि फाइलें सब कुछ हजम कर गई और फाइलें सब क्या हो गई, हजम कर गई। जैसे आज आज मतलब कोई भी होता है गरीब आदमी दे देता तो उसकी फाइलें दबी की दबी रह जाती हैं, कुछ सब कुछ फाइलें क्या हो जाती, हजम कर जाती। अगला क्वेश्चन है, नई दिल्ली में सब था सिर्फ नाक नहीं थी, इस कथन के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? तो उत्तर है, उत्तर है इस कथन से, उत्तर है इस कथन से लेखक, इस कथन से, इस कथन के माध्यम से लेखक यह कहना चाहता है कि स्वतंत्र भारत में का, काजी भी सुख सुविधा का अभाव, मतलब कभी भी सुख सुविधा का अभाव नहीं था, कमी थी तो बस आत्मसम्मान की। देश आज भी गुलामी की मानसिकता से स्वतंत्र नहीं हुआ, जिन्होंने हमें गुलाम बनाकर रखा हम उनका विरोध भी नहीं कर पाते, इसलिए नई दिल्ली में सब कुछ था बस नाक नहीं थी। ये तो पीछे हो गया। अगला क्वेश्चन है, जॉर्ज पंचम की नाक लगने वाली खबर के दिन अखबार चुप क्यों थी? तो उत्तर है, जॉर्ज पंचम की नाक, जॉर्ज पंचम की नाक, जॉर्ज पंचम, जॉर्ज पंचम की, जॉर्ज पंचम की नाक लगने की खबर के दिन अखबार लज्जावश चुप थे। जिस जॉर्ज पंचम की नाक के लिए देश के अधिकारी शहीद हुए बच्चों की नाक कटवाने के लिए तैयार थे, उन्हीं बच्चों की नाक जॉर्ज पंचम की नाक से बड़ी थी। उसी जॉर्ज पंचम की लाट पर जिंदा नाक लगना भारतवासियों के लिए डूब मरने से कम नहीं था। इस खबर से देशवासियों का स्वाभिमान आहत हुआ था, इसलिए उस दिन सभी अखबार क्या थे, चुप थी। तो ये था George Pancham Ki NaakQuestion-AnswerClass-10। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।